आज हम देश के सामने एक ऐसा परदाफाश लेकर आए हैं जो शायद अब तक सरकार की जानकारी में भी नहीं है एक ऐसा धंदा जिससे 11 मुलकों की पुलिस भी नहीं पकड़ पाई है और ये खुलासा जुड़ा है बिट पॉइंट जैसी क्रिप्टो केरंसी से पिछले कुछ बर्सूं में इस तरह की क्रिप्टो केरंसी का जिक्र आपने भी कई बार सुना होगा और लोगों को ये कहते भी सुना होगा कि क्रिप्टो केरंसी में निवेश बड़े फाइदे का सौधा है लेकिन सच तो ये है कि ऐसी केरंसी फाइदे का सौधा नहीं बल्क कि ज्यादातर तरदेश इस तरह की करेंसी से परेशान है खुद भारत सरकार भी ऐसी क्रिप्टो करंसी को मानिता नहीं देती लेकिन आज हम देश के सामने बेनकाब करने वाले हैं कुछ ऐसी अशी कंपणियों को जो फर्जी क्रिफ्टो करंसी के नाम पर लोगों को लूट कि यह सिक्का कल तक हजारों का था आज लाखों में खेल रहा है पूरी दुनिया भाग रही है इसके पीछे अब आप भी दौड लीजिए इस रेस पे इतना कमाएंगे कि तिजोरी छोटी पड़ जाएगे अपना बंगला होगा अपनी गाड़ी होगा सारा जमाना सलाम ठोकेगा तौलत इतनी मिलेगी कि साथ पुष्टे सवर जाएंगी बस जितना कमाया है जितना बचाया है लगा दीजिए किसी क्रिप्टो करंसी में अरे बैन बैन कुछ नहीं होता कुछ हुआ भी तो हम बैठे हैं न बैन तो भारत में हुआ है बाकी दुनिया तो अपनी है जापान में एटियम लगा हुआ है दोबई में एटियम लगे हुए है अफ्टा इंडोनेशिया में एटियम है मलेशिया में कार बेडियर thatell औ आज नहीं तो कल ऐसे राय बहादुरों से आपकी मुलाकात भी हो सकती जो आपको बिटकोईन जैसी क्रिप्टो करंसी का ऐसा अर्थ शास्त्र समझाएंगे कि आप नचाहते हुए भी अपनी सारी कमाई उन शेख चिल्नियों के हवाले कर देगे यह जानते हुए भी कि पिछले बजट में भारत सरकार बिटकोईन जैसी क्रिप्टो करंसी को बैन कर चुकी है आज हम आपको वो दिखाएंगे जो अब तक सरकार भी नहीं देख वाए हमारी अंडरकवर टीम ने देश की कुछ ऐसी कमपनियों को खोज निकाला कुछ ऐसे चेहरों को ढून निकाला जो बिटकोईन जैसी क्रिप्टो करंसी चलाते हैं उस वर्जी करंसी के नाम पर लोगों को बड़े-बड़े सपने दिखाते हैं और जब तक जनता की आँख खुलती है वो नटवर लाल फरार उप जाते हैं और ये क्रिप्टो करंसी पूरी दुनिया के लिए एक सिरदर्द है इस साल संसत के बजट भाशन में भी खुद देश के वित्तमंतरी ने एलान किया था कि भारत में किसी भी तरह की क्रिप्टो करंसी को मानिता नहीं दी जाएगी लेकिन हमारी अंडरकवर टीम को जानकारी मिली कि सरकारी पाबंदी के बावजूद डेश में ऐसी तमाम कंपनिया मौझूद हैं जो बिटकोईन जैसी क्रिप्टो करंसी का धंदा कर रही है और हमने ऐसी तमाम कंपनियों को खोज निकाला है उन कंपनियों तक पहुँचने के लिए हमने पहले तो उन्हें एक फर्दी कहानी बताई हमारी अंडरकवर टीम ने उन्हें बताया कि हम चिटपंड के धंदे के पुराने खिलाडी हैं हमारे पास निवेशकों का एक लंबा चोड़ा नेटवर्ट मौझूद है और अगर मौका मिले तो क्रिप्टो करंसी के लिए हमें मोटा निवेश भी उन्हें दिला सकते हैं बात करोणों की थी और इसलिए कंपनी के अधिकारियों ने हमें सारा खेल समझाना भी शुरू कर दिया तो चलिए उन फर्दी कंपनीों को बेनकाप करने का सिल्सरा अब शुरू करते हैं और चलते हैं उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनाउं जहां एक पौश इलाके में एक नटवरलाल कंपनी अब तक हजारों लोगों को चपत लगा चुकी है लखनाउं का एक पौश इलाका गोमती नगारी और यहां की एक बड़ी सी अमारत में चलने वाला शाइन ग्रूप और कंपनीज का तब तक है यहां रोजाना सैकुडों लोगों का आना जाना होता लाखों रुपा इन निवेश कराये जाते हैं जहां हमारी मुलाकात हुई कंपनी के प्रेजिडन्ट मुहम्मद सैफ से हम मुद्दे की बात पर आते उससे पहले सैफ ने हमें भी सपने दिखाने शुरू करती है जितने भी लीडर है जितने भी है आज यहां पर आने से वहले पांच सार पढ़े सब जीरो थे अब कोई घर करना रहा है कोई भर के भगाया हुआ था कोई समाज भी एक दिखिन नहीं कर पाएगा वो सभी लोगाज हमारे यहां एक लगजरी डाइडिस्टाइट है हमने उसको करोड़ पती नहीं करोड़ नहीं करोड़ नहीं सेफ अपनी कमाई परशेखी बगार तरह और हम सब कुछ चुप-चाप सुनते रहे है जो आधी मंतली इसमें हो गया है मंतली इंकम हो जाती है बसक्ता समय आजी दिखाना करें इंकम देजिन कि लाभी नहीं है कि ठाथि कहां करें साथी नहीं कि इस तका समझें इसना बस्त्री बिल पारा कि ठाथि करें कि सैफ के मुताबिक 29 बरस की उमर में वो क्रिप्टो करंसी के धंदे में इतनी दॉलत कमा चुका है बड़े-बड़े डॉक्टर इंजिनियर भी शर्मा जाए है कि अजिए परवाले में बहुत पुद्धे कि हैं जो लोग जो है रिटार्मेंट रिख और एक लाप कि सैफ के मुताबिक इस शाही जिंदगी की वज़ा है उनकी अपनी क्रिप्टो करंसी जिसे नाम दिया गया SBC यानि शाइन वी कोई सब्सक्राइब करते हैं कि इसके ज़िए इंडियन मार्केट में हम कोई यानि धंदा तो क्रिप्टो करंसी का है लेकिन सरकार को भनक ना लगे इसलिए करंसी को कूपोन कह जाता है जी डी वी सी कूपोन मतलब ये कि आप कंपनी में क्रिप्टो करंसी खरीदने जाएंगे तो आपको उस खतीमत के कूपोन थमा दिया जाएंगे यही कूपोन आपके खरीदे क्रिप्टो को अधिक गए कॉइन का सबूत होगा बातों मातों में सैपने बताया कि पिछले साल दिसमबर में जब कॉइन शुरू किया था तो उसके खतीमत सिर्फ पांच रुपई लेकिन छे महीने में ही कॉइन एक सो तीस रुपई का हो चुका है पांच रुपई आप लाइन के अच्छे गए उपर तक जाएंगे घ्रोज अब यहीं और यहां गए अच्छे अच्छे गी उपर तक जाएंगे ग्रोज अब यह इस जैजर आने सेफ का दावा था कि ये सारा धंदा साथ समंदर पार से हुता है कई देशों में उनके दफतर और डीलिंग सीधे इंटरनेशनल मार्केट से होती वह सब्सक्राइब रहे हैं जो है जो है जहते हैं ऑजी से हम यह समझना चाहते थे कि अगर किसी निवेशक ने कंपनी के कॉईन में पैसे लगाए तो कीमत बढ़ने पर उसका भुकतान कैसे होगा पता चला कि इस खेल में रुपए के बदले रुपए नहीं दिये जाते और नहीं करन्सी के बदले करन्सी कि अगरेंशी चाहिए यह करन्सी चाहिए यह कर दो अगरेंशी कर दिया है यह अगरेंशी पांच पर कर देंगे तो यह कैसे होगा है सेफ जो बता रहा था यही इस धंदे का असली खेल है मान लीजे आप एक हजार उपए में इस कंपनी का कॉइन खरीटते हैं दो साल बाद कॉइन की क्यमत एक लाख रुपए हो जाते हैं तो बुकतान के वक्त आपको एक लाख रुपए नगत नहीं मिलेंगे उस एक लाख के बदले कंपनी या तो आपको उस क्यमत की कोई जमीन दे देगी या फिर अपनी किसी दूसरी कंपनी में बना कोई दूसरा प्रोड़क्ट यानि आपके फायदे में भी कंपनी का ही फायदा है हम कंपणी में ज्यादा से ज्यादा लोगों को निवेश करवाएं इसलिए हमारी मुलाकात कंपणी के एक और प्रिजिनेंट ग्यान प्रकाश से करवाएगे ग्यान बाबू हमारे सामने एक नया ग्यान लेकर आए हमें बताया गया कि इस वक्त शाइन भी कॉइन में निवेश करने का सही वक्त वो इसलिए क्योंकि इस वक्त कॉइन की टीमत बढ़ाना कंपणी के हाथ में वो जब चाहते हैं अपनी मर्जी से रेट बढ़ा दिये जाते हैं अब एक्षेंज पर नहीं आए अभी कंपणी के हाथ में पर पबलिक के हाथ में चली है अभी हमारे हाथ में हमकल इसको एक्सोचारिस करने इंगे वो एक्सोचारिस हो जाए यानि क्रिप्टो करन्सी न हुई घर की खेती हो गए जब दिल चाहा रेट बढ़ा दिये सिर्फ इसलिए ताकि निवेशकों को तसल्ली हो जाए कि उनका पैसा तेजी से बढ़ रहा है बातों बातों में पता चला कि दस्तावेजों में कहीं भी SBC कोईन का जिक्र नहीं किया जाता दिखावे के लिए इसे टोकन या कूपॉन के नाम से बेचा जाता है ताकि सरकार की आँखों में धूल जोंकी जा सके अपने शक को और पुखता करने के लिए हमने इसी कमपनी का कच्चा चिठा खंगालना शुरू कर दिया पता चला कि इस कमपनी के असली मालिक है मोहम्मद राशिट पुछ वक्त पहले तक राशिद मिया स्पीक एशिया जैसी कई मल्ची लेवल मार्केटिंग कमपनियों के साथ जुड़े लिए सैकणों लोगों को लाखों का चूना लगाने के बाद राशिद ने खुद की चिक्पंड कमपनी खोली और इस गोरक गंदे की बदॉलत सीरो से शुरू हुई कमपनी आज दो हजार करोड की बन गई हुड़ी और चानबीन की तो पता चला 2015 में राशिद मिया पर एक रेप का मुकदमा भी दर्जुआ था जिसके बाद पीडित ने राशिद मिया पर जान से मारने की धंकी का आरोप भी लगाया 2017 में राशिद पर हत्या के प्रयास, आपराधिक साजिश, धोका धड़ी और थमकी देने जैसे कई संगीन आरोप लगे 2015 में राशिद के एक दफ्तर पर चापा भी पड़ा था और करीब 2 करोड रुपए की टैक्स चोरी पकड़ी गई थी लेकिन राजनेतिक रसूप दमदार है, इसलिए राशिद मियां आज भी आजाद घूम रहे हैं और क्रिप्टो करनसी के जरीए लोगों को ठगने का नया धंदा चला रहे हैं और अब हम आपको एक और कंपनी का सच दिखाते हैं, एक ऐसी कंपनी जो क्रिप्टो करनसी का लालज दे कर न जाने कितने निवेशकों से पैसा वसूल चुकी है खुफिया कैमरे की बातचीत में हमें पता चला कि ये कंपनी अब जल्दी अपनी करनसी भी शुरू करने वाली है एक कोईन के खीमत अभी 70 पैसे रखी गई है, लेकिन दावा है कि ये कोईन जल्दी बिटकोईन को भी अब पीछे पशार देगा उत्तर प्रदेश में लोगों को करोड़ पती बनाने का सपना दिखाती एक और कंपनी, नाम है रियल इंडिया सरकार की नजर न पड़े, इसलिए कंपनी का दफ्तर एक रहायशी इलाके में खोला गया है निवेशकों के लंबे चौड़े नेटवर्क के दावे के साथ हमारी अंडरकवर टीम ने इस कंपनी का भी दर्वाजा खट-कटाया मुलाकात हुई कंपनी के मालिक प्रदीप गुपता से कि कहने को तो यह कंपनी रियल एस्टेट के धंदे में है यानि जमीनों की खरीद फरोख्त लेकिन अब गुपता जी लोगों को माला माल करने का नया आइडिया लेकर आएं यानि अपनी खुद की क्रिप्टो करन्सी जिसे बिटेक्स नाम दिया गया है कि अब इन दुटार में पाँ पर्षेंड लोग रिप्टो करने जानते हैं आप समय पाइसार आप कमा सेक्टेश्ट वह वह व्यूंज पाइसे वह व्यूंज तो अब तो इसमें विट्कोइन वाव उसका है इसने विट्कोई खरीदे होंगे वाई अरपती करोड़ी क्रो हजारों निवेशकों का नेटवर्क है इसलिए हमें धंदे के बारे में इत्वनान से बताया जाने लगए और हमारी मुलाकात करवाई गई कंपनी के एक बड़े अधिकारी विनोद चौरसिया से चौरसिया साहब पहले स्पीक एशिया और स्माइल सिटी जैसी मल्टी लेवल मार्केटिंग कंपनियों में काम कर चुके हैं और लोगों को बहला फुसला कर पैसे एंटने का हुनर अच्छी तरह जानते हैं ऐसा घजब का कॉन्फिरेंस देखकर चौरसिया साहब की बातों में हमारी दिल्चस्पी बढ़ने लगी बाते में ऐसी मानों अर्थशास्त्र के कई सबक उन्होंने खुदी लिखे हूं कि बाता रहे थे कि भारत में क्रिप्तो करन्सी बैंड है इस दिए उन्होंने कंपनी का रिजिस्ट्रेशन लंदन में कराया कि हमने पूछा कि रिजिस्ट्रेशन लंदन में है भारत में धंदा कैसे कर रहा है तो सुनिय चौरसिया साब ने क्या जवाब दिया अगर हम करेंसी खरीटे हैं तो उसकी स्योंटी क्या होगी तो कि हम पर इंडिया में कंपनी आपी लंदन में ठीक है अब अगर हमने खरीदा ये पर जिस्ट्रेशन लेकिन इसकी पर दिख दरना पड़ा है चौरसिया साब हमें जो भी समझाना चाहरे थे उससे इतना तो साफ था कि यहां भी एक बड़ा वर्जी वाड़ा इसलिए हमने सीधे कंपनी के मालिक प्रदीव कुपता से बात चीच शुरू की हम लोग आप से दोलना चाहरा है तो पुरीज फिल्ड के साथ तो हमें स्योटी किस्टी पिस्टी आते हैं लेके मेरे पास एसेट में जमीन है ठीके आप आज पसर दगाओ सुरंक एग्रिमेंट ले लो हपते बरके में पर रजिस्ट्रेड़े दे किस्से बोड़ी स्योटी गुप्ता जी की बात कुछ हजम नहीं हुई हम बात क्रिप्टो करनसी की कर रहे थे और गुप्ता जी हमें जमीन के दाम समझा रहे तो कुछ देर और बात चीत हुई तो ये खेल भी समझ में आ गया मतलब ये कि दस्तावेजों में कोई नहीं खरीदे जाएंगे खरीद फरोख्त होगी जमीन की ताकि सरकार को ये बता जाए कि निवेशक ने कमपनी से जमीन का सौधा किया फिर उस पैसे को चुपचाप क्रिप्टो करणसी में लगा दिया जाएगा हमने थोड़ी और पूश्टाज करनी चाही तो गुद्दा जी थोड़ा नाराज से हो गए हम सिर्फे जानना चाहते हैं कुप्ता जी का घुस्सा भी शांत नहीं हुआ वो बताने लगे कि उनके बिटेक्स कॉइन किसी मामले में बिटकॉइन से कम नहीं है कर दो कि नहीं दो को सुफिते कि पूस्तान में हैंट कि वो इस दो करें जैना है अब अंसरी दो मतर हो भी शुमें को सामने बास भरो अभी आप ऑप औलाने पीटेक्स ओग्रोगें तो आप विटकॉइन से कहा उसा है विटकोईन ने बाइजी सिस्टम नहीं है, तो आप सुनिये बरेने, बिटकोईन की इस्टी भी तो आप समझी है, बिटकोईन आज जिस मुकाम पर है, कि अधेवन में था, उसी नहीं कोई मार्केटिंग की टेज़ प्लाणिंग करी, मार्केट बाने करें, उसने में ज़सकं प्रदीब गुपता का तावा था, कि जल्द ही वो तेश विदेश में बिटकोईन शुरू करेंगे, और देखते ही देखते ही उनका कोईन, बिटकोईन को भी मात देदेगा, प्रदीब गुपता का दावा था, कि कोईन के साथ-साथ, वो अपनी खुद की एक्स्चेंज भी शुरू कर देंगे, जिसमें दुनिया भर की क्रिप्टो करेंसी रिजिस्टर होगी. यानि जिस करेंसी पर सरकार ने पूरी तरह पैन लगा दिया है, उस धंदे को तमाम नटवरलाल आज भी धडल्ले से चला रहे हैं। जनता को लूटा भी जा रहा है और सरकार की आँख में धूल भी जोगी जा रही है। हमारे खुफिया कैमरे में कैद तीसरी कमपनी और भी शातिर थी। इस धंदे पर भारत में पाबंदी है और इसलिए भारत में कमपनी का कोई दफ्तर नहीं है। सारा काम वेबसाइट के जरीए होता है। हमारी अंडरकवर टीम की मुलाकात कमपनी से जुड़े एक बड़े अधिकारी से हुई। जिसने बताया कि उन्होंने सरकार के आँखों में धूल जोकने का सारा इंतिजाम कर रखा है। और कोई चाहे भी उनके धंदे को पकड़ नहीं सकता। लखनौ के एक रेश्टरॉंट में हमारी मुलाकात हुई राजेश जैसवाल से। राजेश अफ्टैनिक्स नाम की एक कंपनी में मैनेजर लोगों को लालच का लॉलिपॉप दिखाने के लिए इस कंपनी ने भी अपनी क्रिप्टो करेंसी शुरू की है। नाम है जायन कॉइंट। बाच्ची शुरू हुई तो राजेश ने हमारी तारीफ पूछने से पहले अपनी तारीफों के पुल बांधने शुरू कर दी है। और बताया कि वो धंदे के सबसे धाकड़ खिला रही है। हमने कंपनी के नेटवर्क के बारे में पूछा तो बताया गया कि उनके पास करीब साथ हजार निवेशक है। और करीब एक करोड कोईन का लेंदेन भी है। आपके टीम कितने लंगी है सर अभी जिस कंपनी में काम कर रहा हूं अप्टैजिक्स में हमारा साथ हजार लोग है। और इससे पहले जो था हमारा बन पॉइंट वहां ज्यादा नहीं साथ हजार लोग के टीम है। आप कोईन आपके पासोग है। जो पर्षेद या सेरी के अप्टैजिक्स में लोगों ने इतना लंबा चौड़ा नेटवक क्यार कर रखा है। बातों बातों में पता चला कि इस कंपनी का भारत में कोई दफ्तर है ही नहीं। सारा काम मोबाइल फोन पर होता है। देश में किसी को भी कंपनी का जायन कोईन खरीदना हो तो उसे राजेश से संपर्ख करना होगा। हमें भी इस धंदे का पुराना खिलारी समझ कर राजेश जाइसवाल बहुत कुछ बताने लगे। ये भी बताया कि कुछी दिरों में एक वेबसाइट लॉंच होने वाली है। जिसके बाद सौदेबाजी और भी आसान हो जाएगी। अभी परसों में पास मेल आया है, जैन कॉइन का, इसका एक वेबसाइट आ दिये है, jpex.com इस पे 4 लाख मर्चेंट आ रहे है, जिन पे आप यूज करके, मोबाइल रिचार्ज करिए, जाहे फ्लाइट टिकर्ट बुक करिए, आप जैन कॉइन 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 कॉइन, यानी यूटिलिटी पहले दिन के लिए। अब क्या रेट होगा, अभी तो सर वन डॉलर का एक है, अभी वन डॉलर का है, एक है, इंडिया में मार्केट पैसा है इसका, इसका मख, तर लगवग, ताठ हजार प्लस लोग है आज, इंडिया, और कितना इंवेस्टमेंट हुआ है, डेड़ सो करोड का आंकड़ा सुनक कर हमारे भी होश उड़ गए, क्योंकि ये सारा पैसा सिर्फ भारतिये निवेशुकों से कठा हुआ है, अब बारी थी ये समझने की, कि अगर कोई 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 खरीपना चाहे, तो लेंदेन कैसे होगा, यहां टांजक्शन का क्या रहेगा, अगर आपको पर्चेज करना आप मतलब ये कि कहने को कमपनी का सारा काम आउनलाइन होता है, लेकिन पैसों का लेंदेन कैस में ही हो रहा है, ऐसा इसलिए ताकि किसी भी लेंदेन की जानकारी सरकारी संस्थाओं से चिपाई जा सकी है राजेश जाइसवाल से हमारी लंबी बादचीत हुई, और इस बादचीत में राजेश ने बताया कि इस धंदे से जुड़े लोग सरकारी तंतर से भी चार कदम आगे हैं, सरकार लाग कोशिश कर ले, लेकिन असली धंदे को पकड़ना असान नहीं है हैं वह तो बन नहीं करेंगे ना, हम कैश में डील करेंगे, वह भी बन कर दो आप गरादी एक दम से पकड़ लिये गए तो हम सोड़ो गटाओ, हम गए जापान पूरा फुली लीगल है, हौंग कॉंग में एतिम लगे हैं, जापान में एतिम लगा हुआ है, दुबई में हैं अपका इंडोनेशिया में, मलेशिया में, एतिम में, सिंगा पूरा इको फ्रेंडली हो गया है तो, विसमें आफ्चिदिया हो गया, किसना 50-60 जार उपर जाने आने का सत्ती ही को लगेगा, जाएंगे एतिम से पैसा निकालेंगे, सुरस में साला पूरा वर्ड का दोर लेंगे, अब सवाल ये कि आखिर इस गोरक तंदे से छुटकारा मिलेगा कैसे, हमारी तफ्तीश में पता चला कि अकेले लखनव में क्रिप्टो करनसी का सौधा करने वाली 100 से जादा कमपनिया हैं, अब पूरे देश में ऐसी कितनी कमपनिया होंगी, कितनों को चून लगा रही होंगी, इसका भगवान ही मालिक है।